नमस्ते, boblyz Cafeteria N Travelogue में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। महाविषुव संक्रांति आने वाली है। महाविषुव संक्रांति जिसको कि Pana Sankranti के रूप में उड़ीसा में मनाया जाता है, जो कि उड़ीसा का न्यू ईयर होता है। तो उस मौके पे तरह तरह के पना घर पर बनाया जाता है और पूजा भी किया जाता है, भगवान जी के पास ऑफर भी किया जाता है। तो चलिए आज हम कुछ खास पना बनाते हैं। पहले भी मैंने बहुत सारे पना की रेसिपी चैनल में शेयर किया हुआ है, उसकी लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। आज मैं मेरी स्टाइल में पना बनाती हूँ, जो कि मुझे बहुत ही पसंद आता है। इस तरह का पना, बेल pana, chhatua pana, आम का पना, फिर बनाया जाता है chhena pana और dahi pana, ऐसे बहुत तरह के होता है। तो चलिए अभी बनाते हैं मेरे स्टाइल में। तो उसके लिए हम ले लेंगे एक बड़े से मिक्सिंग बाउल और उसके अंदर डाल देंगे दही। फ्रेश दही होना चाहिए और दही अच्छे से ठीक भी होना चाहिए। तो इस तरह से मैं फ्रेश दही ऐड कर रही हूँ। दही बिल्कुल भी खट्टा ना हो तो ही पना अच्छा लगेगा। तो उसको उसके बाद हम अच्छी तरह से व्हिस्क कर लेंगे। आप चाहो तो व्हिस्कर की मदद से भी कर सकते हो या फिर स्पून के मदद से भी व्हिस्क कर सकते हो। इस तरह से दही को फेंटने से क्या होता है, दही हमारा अच्छे से क्रीमी क्रीमी टेक्सचर उसका हो जाता है। उसके बाद उसको हम साइड में रख लेते हैं और एक बाउल के अंदर हम ऐड करेंगे केला, ग्रेटेड नारियल को ऐड करेंगे और उसके साथ ऐड करेंगे उसमें कुछ फ्रेश छेना, जो कि घर पर बनाया हुआ छेना है, उसको हम ऐड करेंगे और इस तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से हाथ से हम मसल लेंगे। स्पून से अगर करेंगे तो वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, तो आपको हाथ लगाना पड़ेगा और हाथ से मसलना पड़ेगा। तो उसके बाद हम इसके अंदर जो दही को हमने फेंट के रखे थे उसके अंदर ये जो हमने मसल के रखा छेना और नारियल और केला, ये तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से उसके अंदर मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद ये हमारा जो अभी जो मिक्सचर तैयार हुआ है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। तो इस गाढ़ी मिक्सचर को पतला करने के लिए हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। आप अगर पूजा के लिए बना रहे हैं तो उसके अंदर कच्चे दूध का इस्तेमाल कीजिएगा, वरना आप पका हुआ दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसको कि हम कुछ टाइम के लिए फ्रीज के अंदर रखेंगे और ठंडा हो जाने के बाद हम इसको इसके अंदर ऐड करेंगे और उसको फिर हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम एक मसाला बनाएंगे, जिसके लिए हम ले लेंगे काली मिर्च और हरी इलायची, ये दोनों को पीस के उसका जो पाउडर है उसको भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे।
ये मसाला को आप स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो पना का असली स्वाद बिल्कुल भी नहीं आएगा। फिर इसके अंदर हम ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार चीनी। आप चाहो तो गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हो। पना के अंदर जनरली गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन मैं आज जिस तरह से बना रही हूँ उसमें चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। फिर हम हमारा जो मेन इंग्रेडिएंट है उसी को ऐड करेंगे, ये जो कि है रबड़ी, जिसको मैंने घर पर बनाया है। तो इस रबड़ी में से हम कुछ रबड़ी यानी कि आधे के करीब रबड़ी हम अभी ऐड कर लेंगे, बाकी हम सर्व करने के टाइम ही ऐड करेंगे। फिर उसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं पना का कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। फिर इसके अंदर हम कटे हुए आम को डालेंगे। आप चाहो तो आम को ग्राइंड करके भी ऐड कर सकते हो, लेकिन आम को ग्राइंड करने से वो आम पना बन के तैयार हो जाएगा। आ, फिर इसके अंदर हम कुछ कटे हुए कैश्यू नट को भी ऐड कर लेंगे। पके हुए आम से किस तरह से पना संक्रांति के दिन पना बनाया जाता है उसकी रेसिपी मैंने पहले से शेयर किया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक है। तो चलिए अभी हम पना को सर्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक ग्लास ले लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे रबड़ी। हम rabdi pana बना रहे हैं, उसके वजह से रबड़ी तो ज़्यादा रहेगा पना में, तो रबड़ी डालने के बाद हम उसके ऊपर पना को ऐड करेंगे। और पना कुछ ऐड करने के बाद ऊपर से थोड़े से फिर से हम रबड़ी को ऐड कर लेंगे। तो नीचे भी रबड़ी रहेगा और ऊपर भी उसका रबड़ी रहेगा। रबड़ी ऐड करने के बाद हम इसके ऊपर ग्रेटेड कोकोनट या फिर और कोई आप पना के अंदर दूसरे भी फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैंने नहीं किया हुआ है क्योंकि मुझे पर्सनली पसंद नहीं है, मुझे सिर्फ आम ही पसंद है। तो उसके ऊपर हम गार्निश करने के लिए एक आम के पीस को रख लेंगे और ऊपर से कुछ कैश्यू नट से उसको गार्निश कर लेंगे। तो चलिए ये तैयार हो गया हमारा boblyz Cafeteria स्टाइल में पना। तो आप भी इस तरह से पना को घर पर बनाइए और एंजॉय कीजिए और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और साथ ही में अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ आप सबसे भी विदा ले रही हूँ। फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिएगा। गुड बाय, नमस्ते, टेक केयर।